नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थानस्य उच्चतर माध्यमिक कक्षायाः विषये भवतां समेषां स्वागतम्। अद्य वयम् उत्तररामचरितस्य अष्टावक्र संवादं पठिष्यामः। पूर्व की कक्षा में दो भागों में हमने अष्टावक्र संवाद के पूर्व संवादों को पढ़ा था। आज हम उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए पढ़ेंगे। अष्टावक्र का आगमन होता है श्री राम के राजमहल में और राजा राम सीता को सांत्वना दे रहे होते हैं, उनके दुख को दूर कर रहे होते हैं। उसी समय सूचना आती है, कंचुकी बताता है कि अष्टावक्र आ गए हैं और अष्टावक्र क्या संदेश लेकर के आए हैं। उसी प्रसंग को कहते हुए अष्टावक्र आगे कहते हैं, अष्टावक्रः श्रूयताम जामातृयज्ञेन वयं निरुद्धास् त्वं बाल एवासि नवं च राज्यं युक्तः प्रजानामनुरञ्जने स्यास् तस्माद्यशो यत्परमं धनं वः। रामः यथा समादिशति भगवान् मैत्रा वरुणिः स्नेहं दयां च सौख्यं च यदि वा जानकीमपि आराधनाय लोकस्य मुञ्चतो नास्ति मे व्यथा। सीता अत एव राघव धुरंधर आर्यपुत्र। श्रीरामः कः कोत्र भो विश्राम्यताम्। अष्टावक्रः उत्थाय परिक्रम्य च अये कुमार लक्ष्मणः प्राप्तः इति निष्क्रांतः। ये हम मूल पाठ पढ़ रहे थे। इस मूल पाठ के अर्थ को इस प्रकार से हम समझेंगे। अन्वय पूर्वक यह भावार्थ कथन है। अष्टावक्र ने कहा श्रूयताम, सुनिए। क्या इस श्लोक में कहा उन्होंने उस अभिप्राय को जो सुनाना चाहते हैं। वयम, वयम अष्टावक्र अपने साथ ऋषि समूह को कह रहे हैं कि वयम वशिष्ठादयः, हम वशिष्ठादि जो ऋषि हैं सबके सब जामातृ यज्ञेन, ऋष्यशृंग जो थे उन्होंने द्वादश वर्ष तक चलने वाला एक यज्ञ आरंभ किया था। उसी का संकेत करते हुए कहते हैं कि जामातृ यज्ञेन ऋष्यशृंगस्य द्वादश वर्ष व्यापिन्याः यज्ञेन निरुद्धाः उपरुद्धाः वयम। जो द्वादश वर्ष पर्यंत होने वाला यज्ञ है, उस यज्ञ में हम लोग व्यस्त हैं, उस यज्ञ के द्वारा उपरुद्धाः बांध लिए गए हैं। बारह वर्ष पर्यंत कहीं अन्यत्र जा नहीं सकते। त्वम अर्थात हे राम, तुम कुमारः असि, बालः असि, कस्मिन् कार्ये तो राज्य शासने संप्रति अप्रौढ़ः असि। हे राम, तुम अभी राज्य को शासित करने में अप्रौढ़ हो, ज़्यादा निपुण नहीं हो, तुम्हें उतना अधिक अभ्यास नहीं हुआ है। राज्यम नवम अस्ति, और राज्य भी नूतन है, अभी शीघ्र ही तुम्हारे राजा होने की संभावना है। अतः प्रजानाम लोकानाम अनुरंजने युक्तः स्याः। तुम प्रजा के अनुरंजन में तुमसे समाज के लोग प्रसन्न रहें, तुम पर विश्वास करें, अनुराग उत्पन्न करने में तुम तत्पर हो जाओ, सफल हो जाओ, जनता का स्नेह प्राप्त करो। इस हेतु से तस्मात् कारणात् अनुरागोत्पादन कारणात् यशः कीर्तिर्भविष्यति। जब तुम प्रजा में प्रिय बनोगे तो तुम्हारे यश की समृद्धि होगी, चारों तरफ समाज में यश फैलेगा। यदि यशः वह युष्माकं परमं सर्वोत्कृष्टं धनम। यह यश ही तुम सभी रघुवंशियों का सर्वोत्कृष्ट धन है। जो द्रव्य है, मणि है, स्वर्ण है, ये सब तो क्षणिक द्रव्य होता है, नष्ट होने वाला द्रव्य होता है, लेकिन सर्वोत्कृष्ट धन जो है वह यश होता है। यह रघुवंशियों की परंपरा है। इसलिए भगवान राम कहते हैं इन सारे हेतु को सुनने के बाद कि भगवान षड ऐश्वर्य संपन्नः मैत्रावरुण ही वशिष्ठ महर्षि यथा समाधिसति यथा आज्ञापयति तथैव करिष्यामि। ये संदेश महर्षि वशिष्ठ का था। महर्षि वशिष्ठ ने कहा कि यश की संपन्नता में, यश की समृद्धि हेतु तुम काम करो। राम भी कहते हैं कि षड ऐश्वर्य से संपन्न मैत्रावरुणि, यहाँ पे मैत्रावरुणि यह संबोधन महर्षि वशिष्ठ के लिए किया गया है। मैत्रावरुणि शब्द का सामान्य सा अर्थ होगा, समास करने से पता चलेगा कि मैत्रा वरुणयोः अपत्यम, मैत्रा और वरुण से जो अपत्य हैं वो मैत्रावरुणी हैं, तद्धितांत शब्द है यह। मैत्रावरुणी ही अगस्त्य को भी कहा गया है, यहाँ पर संप्रति वशिष्ठ महर्षि को मैत्रावरुणी कहा गया है। तो राम कहते हैं कि यथा समादिशति मैत्रावरुणि, यथा महर्षि वशिष्ठ समादिशति तथा अहम करिष्यामि। जैसा वो कहते हैं वैसा कार्य हम करेंगे, अर्थात यश के लिए प्रजा को कष्ट ना हो एतदर्थ हम प्रयास करते रहेंगे। इस बात को और दृढ़ करते हुए कहते हैं, लोकस्य आराधनाय प्रासादनाय स्नेहम अनुरागम दयाम करुणाम सौख्यम सुखम यदि वा जानकीम अपि, इस लोक को प्रसन्न रखने के लिए, समाज के लोगों को प्रसन्न रखने के लिए हम उन पर दया करेंगे, उन्हें सुख के सारे संसाधन उपलब्ध कराएंगे, उनसे स्नेह करेंगे। और यदि अंतिम सीमा राम कहते हैं, यदि जानकीम अपि मुंचतः तथापि मे व्यथा न भविष्यति। अगर हमें सीता को भी छोड़ना पड़ जाए, सीता का भी त्याग करना पड़ जाए, तो भी मैं प्रजा के आराधन में निरंतर तत्पर रहूंगा। अर्थात सदा सर्वदा सीता का चिंतन न करते हुए मैं प्रजा के चिंतन में अनुरक्त रहूंगा, प्रजा के सुख में सुख, दुख में दुख, उनके स्नेह में स्नेह का अनुभव करता रहूंगा, ऐसा राम कहते हैं। ये बात सुनकर सीता कहती हैं, अतएव अस्मात् कारणात् एव आर्यपुत्रः मम स्वामी राघव धुरंधरः। इसी कारण आपका इतना जो समर्पण है प्रजा के प्रति, इस समर्पण भाव के कारण ही आप राघव धुरंधरः अस्ति, आप राघव रघुकुल शिरोमणि हैं। राम कहते हैं कह कोत्र भो, यहाँ पे कौन है, ऐसा संबोधन करते हैं कि उस क्षेत्र में जहाँ पर यह संवाद चल रहा है, शायद किसी भृत्य को बुलाना चाह रहे हैं कि इस क्षेत्र में कौन है। अष्टावक्र विश्राम्यताम, अष्टावक्र को महर्षि अष्टावक्र को ले जाकर विश्राम कराइए, ले जाकर के रुकने का प्रबंध कीजिए। अष्टावक्र उठते हैं और उत्थाय परिक्रम्य खड़े होकर के एक परिक्रमा करते हैं और बोलते हैं, अये कुमार लक्ष्मण प्राप्तः। लक्ष्मण का आगमन होता है वहाँ पे, लक्ष्मण आ गए हैं। इति निष्क्रांतः, ऐसा कह के महर्षि अष्टावक्र चले जाते हैं। जो अभी हमने अनुच्छेद पढ़ा, इसके कुछ व्याकरण वाले पदों को एक दृष्टि डालकर देख लेते हैं। जामातृ यज्ञेन, जामातुः यज्ञः जामातृ यज्ञः, यहाँ पे षष्ठी तत्पुरुष समास है, तेन तो उसके तृतीया का रूप है जामातृ यज्ञेन। अनुरंजने अनुपूर्वक अनुपसर्ग है और रंज धातु से लिट प्रत्यय करने पर सप्तमी में एक वचन रूप बनेगा अनुरंजने। सौख्यम सुखस्य भावः सौख्यम, भाव अर्थ में स्यई प्रत्यय हुआ है। अनेक शब्दों से भी हम गुणवचन ब्राह्मणादिभ्यः करके स्यई प्रत्यय का विधान करते हैं। मुंचतः, मुच धातु मुस्लिम मोक्षणे धातु है, इससे क्षत्रिय प्रत्यय करके षष्ठी का एक वचन मुंचतः यह रूप निष्पन्न होता है। मैत्रावरुणि मित्रंच वरुणश्च मित्रावरुणौ, यहाँ पे इतरेतर योगद्वंद्व समास होगा। और मित्रावरुणयोः अपत्यम पुमान, मित्रावरुण से अपत्य, मित्रा और वरुण इन दोनों से अपत्य जो पुरुष हैं वो मैत्रावरुण ही, ईय प्रत्यय भवादिभ्यश्च करके होता है, इसलिए मैत्रावरुण ही यह रूप निष्पन्न होता है। यहाँ दो श्लोक हमने पढ़ा। जामात्र्यज्ञेन इस श्लोक में इंद्रवज्रा छंद है और जिसका लक्षण स्यादिंद्रवज्रा यदितौ जगौगह। और दूसरा जो श्लोक है स्नेहम दयाम च सौख्यम च यदि वा जानकीमपि, इसमें अनुष्टुप छंद है, प्रसिद्ध श्लोक है, आप इसे जानते हैं। आगे हम मूल पाठ को पढ़ेंगे। लक्ष्मण का आगमन होता है और लक्ष्मण के आने पर क्या संवाद होता है वो देखते हैं। लक्ष्मणः जयति जयत्यार्यः आर्य अर्जुनेन चित्रकरेण अस्मद् उपदिष्टम आर्यस्य चरितम अस्यां वीथ्याम अभिलिखितम तत्पश्यत्वार्यः रामः जानासि वत्स दुर्मनायमानां देवीं विनोदयितुं तत् कियन्तम् अवधिं यावत्। लक्ष्मणः यावत् आर्यायाः शुद्धि। रामः शांतं पापम ससांत्ववचनम उत्पत्ति परिपूतायाः किमस्याः पावनान्तरैः तीर्थोदकं च वह्निश्च नान्यतः शुद्धिमर्हतः। इन पदों का हम विश्लेषण देख लेते हैं, अन्वयार्थ देखते हैं। प्रविश्य लक्ष्मण का प्रवेश होता है, प्रवेशम संपाद्य। लक्ष्मण कहते हैं आर्यः जयति, आर्य आपकी जय हो, सदा विजय हो, भवतः सदा विजयः स्यात्। आर्य, आर्य शब्द संबोधन है, यह श्रेष्ठ के लिए संबोधित किया जाता है। अर्जुनेन चित्रकरेण, अर्जुन नामक चित्रकार है, उस चित्रकार ने अस्मद उपदिष्टम आर्यस्य श्रीरामस्य चरितम अस्याम वीथ्याम अस्याम चित्रमयी श्रेण्याम अभिलिखितम। अर्थात अर्जुन के द्वारा, अर्जुन नामक जो चित्रकार है उसके द्वारा अस्मद यद उपदिष्टम, हमने जैसा कहा था वैसा ही श्री राम के चरित्र का वर्णन चित्र रूप में किया है। अर्थात क्रमशः श्री राम की जीवन चर्या थी, जो श्री राम का जीवन चरित्र है उसका चित्र के माध्यम से उपस्थापन किया है, उसका अंकन किया है। तच्चित्रम आर्यः पश्यतु, वह चित्र आप देखिए, कृपया तम चित्रम अवलोकयतु। राम कहते हैं वत्स प्रिय दुर्मनायमानाम, जो दुख से दुखित हैं देवी सीता, ताम विनोदयितुम संतोषयितुम जानासि शक्नोसि तच्चित्रम कियंतम अवधिम यावत। अर्थात जो दुखी सीता हैं उनके विनोद के लिए, उनके मन में संतोष उत्पन्न करने के लिए ये चित्र कितने समय पर्याप्त होंगे, कितने समय तक ये चित्र दिखा करके हम उनका मनोरंजन करते रहेंगे। दुख किस विषय का है, तो उन्होंने पूर्व में ही बताया था कि सीता के पिता अपने घर को चले गए हैं, इसलिए वो खिन्न हैं। उस खिन्नता को दूर करने के लिए ये सारे प्रयास किए जा रहे हैं। लक्ष्मण कहते हैं आर्यायाः सीतायाः हुतासन शुद्धि यावत। ये सुनकर के राम को बड़ा कष्ट हुआ। लक्ष्मण ने एक वाक्य में कह दिया कि जब तक सीता की हुतासन शुद्धि नहीं हो जाती है, जब तक अग्नि परीक्षण नहीं हो जाता, तब तक तावत पर्यंतम। तो राम कहते हैं शांतम पापम त्वया एवं पुनः नैव वक्तव्यम, तुम्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए। सशांतो वचनम, अत्यंत मधुर वचन के साथ बोलते हैं राम लक्ष्मण को वारित करते हुए कि उत्पत्ति परिपूतायाः किमस्याः प्रयोजनम। जो उत्पन्न अर्थात जन्म से ही पवित्र है, सीता का जन्म धरती के गर्भ से हो रहा है तो जन्मना परिपूत हैं वह तो। हम सभी मानव जार से उत्पन्न होते हैं, योनिज होते हैं, लेकिन सीता तो अयोनिज हैं। वो किसी के गर्भ से आ ही नहीं रही हैं, वो तो साक्षात वसुंधरा की गोद से बाहर आ रही हैं। तो अयो निजत्वात् सीता परिपूता वर्तते, जन्मतः परिपूता वर्तते, जन्म से ही शुद्ध हैं सीता। तो पावनांतर ही किम प्रयोजनम? दूसरे पावक से अग्नि इत्यादि जो पवित्र करने वाले साधन हैं, उनकी क्या आवश्यकता? आवश्यकता पवित्र करने की उनकी होती है जो अपवित्र हों, लेकिन जो जन्म से पवित्र है उसको पवित्र करने की आवश्यकता नहीं है। तीर्थोदक इत्यादि जो तीर्थ के जल होते हैं, गंगा जल, यमुना जल, नर्मदा जल, वहनी अग्नि जो है वो अन्यस्मत् शुद्धिम पवित्रताम न अर्हतः, अर्थात इनके द्वारा इनसे सीता की पवित्रता नहीं हो सकती है। क्यों? वह तो जन्मना पवित्र है, उसके विषय में इस प्रकार का वक्तव्य करना उचित नहीं है, ऐसा राम ने कहा। एतदर्थम देवी देवयजन संभवे प्रसीद एसते जीवितावधि प्रवादः। आगे राम कहते हैं कि हे देवयज्ञ से देवयजन संभवे प्रसीद, हे देवी तुम्हारे ये तो जीवन भर के लिए प्रवाद हो गया है। इस बात को और स्पष्ट रूप से इस श्लोक में व्यक्त करते हैं। क्लिष्टो जनः किल जनैरनुरंजनीयः, क्लिष्टो जनः किल जनैरनुरंजनीयस्तन्नो यदुक्तमशुभं च न तत्क्षमं ते नैसर्गिकी सुरभिणः कुसुमस्य सिद्धा मूर्ध्नि स्थितिर्न चरणैरवताडनानि। देवयजन संभवे अर्थात देवयज्ञ समुत्पन्ने, देवयज्ञ से समुत्पन्न हे भगवती देवी प्रसीद, त्वं प्रसन्ना भव, तुम प्रसन्न हो जाओ, लक्ष्मण की बातों पर ध्यान ना दो। एषः तव जीवितावधि लोकापवादः, यह जो लक्ष्मण ने कहा है यह लोकापवाद तो तुम्हारे जीवन पर्यंत चलने वाला है, क्योंकि रावण अपहरण करके ले गया था, लंका से आपका पुनः प्रत्यावर्तन हुआ है, तो लोगों के मन में अलग-अलग तरह के भाव होते हैं, अलग-अलग विचार होते हैं, अतः जीवितावधि प्रवादः।
क्लिष्टः, इस श्लोक का भावार्थ करते हैं। क्लिष्टः दुखितः जनः लोकः अन्यलोकैः अनुरंजनीयः आराधनीयः। जो दुखी लोग हैं, जिस व्यक्ति के मन में कुछ दुख होता है, वह अन्य लोकैः अनुरंजनीयः, दूसरे जनों के द्वारा, अपने बंधु बांधवों के द्वारा अनुरंजनीय होता है, अर्थात आराधनीय होता है। बंधु बांधवों को यह प्रयास करना चाहिए कि परिवार का व्यक्ति जब किसी कष्ट से गुजर रहा हो तो अन्य उसको आनंद प्रदान करने वाली क्रियाएं करें। तस्मात् तव आवयोः विषये यत् अशुभम अशिवम तत्कथनम न क्षमम नोचितम। अर्थात इसलिए हे लक्ष्मण, आवयोः विषये यत् अशुभम उक्तम, तुमने जो अशुभ वचन कहे हैं सीता के प्रति, हम लोगों के प्रति, वह उचित नहीं है, नहीं कहना चाहिए। क्योंकि सुरभिणः कुसुमस्य मूर्ध्नि स्थिति ही नैसर्गिकी सिद्धा वर्तते। जो सुगंधित पुष्प होते हैं, सुगंधित फूलों की जो अवस्थिति है, अर्थात सुगंधित फूल कहाँ रखे जाते हैं, तो कहा मस्तके, सिर में उनको धारण किया जाता है। सिर में उनकी जो अवस्थिति है वह स्वाभाविक है। अच्छे पुष्पों की माला बनती है, वो गले में हार के रूप में सुशोभित होते हैं, देवाराधन में सुशोभित होते हैं। उन पुष्पों का यदि कोई समाज में अपमान करता है, उनको पैरों पे फेंक देता है या पैरों से कुचल देता है, तो वह उचित नहीं है। परंतु चरणैः पादैः अवताडनानि, चरण मर्दनानि, चरण प्रहाराः नैसर्गिकानि स्वाभाविकानि न। पुष्प का चरण से मर्दन कर देना स्वाभाविक नहीं होता। ऐसे ही पुष्प सदृश सुवासित जन्मना पवित्र जो सीता हैं, उनके विषय में अपविचार लाना, दुर्विचार लाना हम लोगों को शोभा नहीं देता। इस अनुच्छेद में आए हुए कुछ शब्दों पर हम व्याकरण की दृष्टि से विचार करते हैं, जैसे दुर्मनाय मानाम, दुःस्थितम मनः यस्याः सा दुर्मनाः। ये बहुव्रीहि समास है, सीता के लिए यहाँ प्रयोग किया गया शब्द है ये। अदुर्मनाः दुर्मनाः भवति, इस अर्थ में क्यंग प्रत्यय करने पर दुर्मनाय यह धातु बनेगी और दुर्मनाय धातु से शानच प्रत्यय जब करेंगे तो दुर्मनाय माना, ताम दुर्मनाय मानाम द्वितीया का एक वचन होगा। उत्पत्ति परिपूतायाः, उत्पत्त्याः परिपूता, उत्पत्ति परिपूता, तृतीया तत्पुरुष समास है, अर्थात उत्पत्ति अवस्था से ही जो पवित्र है, तो यहाँ पर तृतीया तत्पुरुष समास होगा और षष्ठी का एक वचन रूप है। पावनांतरैः पावयन्ति इति पावनानि, जो पवित्र करता है वह पावन। अन्यानि पावनानि पावनांतराणि तैः पावनांतरैः, ये मयूरव्यंस का दयस्य से समास होता है। तीर्थस्य उदकम तीर्थोदकम, यह षष्ठी तत्पुरुष समास है, अर्थात तीर्थ का जल, तीर्थोदकम। अनुरंजनीय, अनु उपसर्ग पूर्वक रंज धातु है, उससे णिच प्रत्यय करेंगे और उसके बाद णिजंत से अनियर प्रत्यय करके अनुरंजनीय यह रूप बनता है। ऐसे ही नैसर्गिकी निसर्गात आगता, अर्थात स्वभावात आगता, निसर्ग शब्द से ठक प्रत्यय करेंगे और फिर गी प्रत्यय होगा तो स्त्रीलिंग में नैसर्गिकी यह रूप बनता है, अर्थात स्वाभाविकी, कृत्रिमता का जहां अभाव है वह नैसर्गिक होता है। स्थिति ही स्था धातु से क्तिन् प्रत्यय करने में स्थिति शब्द बनता है और स्त्री लिंग में प्रयोग होता है स्थिति ही, जैसे गति, मति, भूति इत्यादि। जो श्लोक हमने पढ़ा था उत्पत्ति परिपूतायाः, इस श्लोक में अनुष्टुप छंद और क्लिष्टो जनः इस श्लोक में वसंत तिलका नाम का छंद था। अलंक, अलंकार के विषय में हम देखते हैं तो उत्पत्ति परिपूतायाः और क्लिष्टो जनः, इन दोनों ही स्थान पर दृष्टांतालंकार है, क्योंकि उदाहरण के द्वारा बात को सिद्ध की जा रही है। दृष्टांतालंकार का लक्षण है दृष्टान्तस्तु सधर्मस्य वस्तुनः प्रतिबिंबनम, अर्थात जहाँ पर वस्तु का प्रतिबिंब भासित होता है वो दृष्टांत अलंकार होता है। इस प्रकार से हमने यह त्रयोदश अध्याय का अष्टावक्र संवाद पढ़ा। आप पाठ का सार संक्षेप में दृश्य पटल पर देख सकते हैं और इसे पढ़ सकते हैं, जिससे आपको इस पाठ का संपूर्ण सारांश देखने को मिलेगा और समझने को मिलेगा। धन्यवाद।